आज मैं बनाने जा रहे हूं आम का आचार मैं इस अचार को बना के रख लेती हूं तो दो साल तीन साल तक चलता है आप भी अगर कुछ टिप्स में बताऊंगी अगर आप लोग उसको फालो कर लेंगी तो आप लोगों का भी आचार ऐसे ही चलेगा तो चलिए देर न करते कलपना मिश्रा और आप देख रहे हैं अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा अचार बनाने के लिए मैंने दो किलो वाम लेकि इसे चोटा-चोटा काटके इसे अच्छे पानी साफ पानी से धुल इतना इस तरीके से हो गया इसका छिलकिक्जम से लूज हो गए है और इसमें पानी नहीं लगा हुआ है इसके बाद में पनीशीय निकल जाती है जब धूप लगती है तो उसको भी निकाल दीजे आम के अचार बनाने के लिए अब आम में हम एट करेंगे मसाले 100 ग्राम हल् लाल मिर्ची कुटी हुई पाउडर नहीं कुटा हुआ लाल मिर्चा 100 ग्राम और यह लेशन है इस कटोरी से एक कटोरी था मैंने इसको कूट करके इसको मिला देना है इसमें अगर आप लेशन खाते हैं तो डालिए नहीं खाते हैं तो मड्डा लिए यह एक चम्मच हींग है दानेदार हींग है तो इसलिए हम इसको एक चम्मच से थोड़ा से दिख रहा है जो खाली खाली तो बस इसलिए नहीं तो यह और इसको हम इसमें मिला देंगे अचार में यह है आम के अचार का मसाला इसमें धनिय जितनी जैसे ej 200 g अगर द linguistic link थिज़ दो दो ग्राशच अविम लेते हैं 200 g थनिय हодаन inverti 50 i mean changi ती या तूचास ग्राम में धी फचास क्राम जीरा और 10 g 15 g और 15 कलांजी यह सब हमें सब भोन करके पीस लेना है और वही मसाला मैं इसमें मैंने पीस लिया था मैं डाल रही है कलोंजी मसाला है इसका मुषब मिला के यह 500-500 ग्राम से ओपर ही है हमारा मसाला अगर थोड़ा बहुत मसाला ज्यादा हो भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं होती कि अब Member तो अचार आपका अच्छा ही बनेगा खराब नहीं होगा कि एक वीडियो अगर आपको चाहिए तो इसका वीडियो मेरे चैनल पर पहले ही पढ़ रखा है इसका लिंक में देदूंगी आप जाके देख सकते हूं अब मैं इसमें एड करूंगी नमक मैं इसमें नमक डाल दी हूँ, अगर आप नमक डालते हैं थोड़ा जादा भी कर देते हैं तो इससे अचारा आपका सेफ ही रहेगा, खराब नी होना, अब मैं एट करूंगे इसमें सरसो का तेल, मैं तेल गरम करके नहीं डालती हूँ, ठंडा तेल ही पड़ता है अब इसको खुब अच्छे से मिला लेंगे अब में आपके आपटाई रिक दो करूंगे आपकाय को अब यह मैंने अच्छे से को मिला लिया, एक लीडर के तर लगभग मैंने तेल इसमें डाला है, तेल और मसाला, अगर इसमें आप कितना भी डालिए तो तक रहेए तो थीक रहें नहींगे यह नहींगे, तो नहीग अगर आपका अचार तो साल के बाद भी खत्म होता है और इसमें मसाला पड़ा रहता है तो वह मसाला तब भी उज़ हो जाएगा मसाला आपका कभी खराब नहीं होगा आप अप भी आप अचार को शुख को परिए जिप्रफोंट जैसे आप एक ही दिन में आप सुखाई और इसका भी यह बहुत दियों कालर नहीं चेंग होता है और ताज अचारा को भी तहले तिस बर्तन में आपको आपको अचार रखना है वह बर्तना प्सूखा अजारी और में पानी बिल्कुल नहीं लगा होना चाहिए और ये थोड़ा सा नमक उसमें अब हम डाल देंगे इसको अचार रखने के बाद आप अगर कांच के बरतन में या फिर चीनी मिट्टी के बर्णी में रखते हैं तो बहुत अच्छा होता है उससे बहुत ही लाइब बढ़ जात है तो इसको एक सूती कपड़े से उपर इसका मुझ बांध दीजिए मुझ भड़ा के और इसको धूप में रख दीजिए पानी से बचाएंगी तो आपका अचार कभी खराब नहीं होगा कभी आप निकालिये भी तो सूखे बरतन से सूखे स्पून से निकालिये मैंने अचार बना लिया है अगर यह अचार आप जिस बरतन में रखते हैं उसमें थोड़ी सी जगह होनी चाहिए बहुत भर के दबा के नहीं रखना चाहिए क्योंकि उसमें फिर एर नहीं मिलती तो वह अंदर से गरम पाके अचार खराब हो जाता है तो थोड़ी सी जगह अगर यह मेरा वीडिया आप रोगों को अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए थैंक्यू सो मॉच कर दो करेंगर बिल्कुल मत जाएफ करका से बgoodम हम के नहीं करता है है मॉच